कई विशे थे इस मीटिंग के अजन्डा पे जो काउंसल के सामने कंसिडरेशन के लिए थे GST को इंप्लिमेंट किये हुए पहली जुलाई से लगबग तीन महिने पूरे हुए हैं और पहले दो महिनों की जुलाई और अगस्ट की रिटर्न्स भी फाइल हुई है और इसलिए अलग अलग ट्रेड्स पर वैविसाव पर इसका क्या असर है और इस पूरे परिवर्तन में ट्रांजिशन में किसके सामने क्या-क्या अरुभव आये हैं ये एक चर्चा करने का अवसर था मीटिंग से पहले भी कई ट्रेड्स ऐसे थे जो लोग आकर अपने रेप्रेजेंटेशन्स देते थे और कई राज्जियों ने भी उसके संबंद में हम लोगों को रेप्रेजेंट किया था उसमें एक प्रमुख विशे था स्मॉल स्केल सेक्टर का और एक प्रमुख विशे था एक्सपोर्ट्स का इसके साथ साथ कई ऐसे प्रॉड़क्स थे गुड्स और सर्विसेज जिसको रेट इसको लेकर भी कुछ लोगों के रेप्रेजेंटेशन्स थे इसके साथ साथ जो कलेक्शन्स हुए हैं अभी तक दो महिने के उनको भी अनलाइज करना उसका विशलेशन करना इसका एक अनुबव था एक बात मैं स्पष्ट कर दूँ कि अभी जो पैटर्न होगा कलेक्शन्स का इस दो महिने से पूरा स्पष्ट इसलिए नहीं होता क्योंकि ये ट्रांजिशन का फेज है और इस ट्रांजिशन के फेज में जिनके पास पहली जुलाई से पहले पुराने स्टॉक्स थे तो उसका वो ट्रांजिशन क्रेडिट क्लिम करते हैं और एक बार वो व्यवस्था समाप्त होगी तो जो पोस्ट जी एस्टी रेजीम में प्राड़क्स मैनुफैक्चर होंगे या बिकेंगे या सर्विसेज प्रवाइड की जाएंगी केवल उसका जो रेविन्यू होगा वो उससे एक पैटर्न उबर कर सामने आएगा और इसलिए जिसा मैंने कहा कि पहला प्रमुख आईटम जो आज की मीटिंग में हम लोगों ने कंसिडर किया वो एक्सपोर्टर्स के सम्मंद में था और एक्सपोर्टर्स के सम्मंद में जो मूल समस्या थी कि एक्सपोर्ट के उपर टैक्सेशन तो लगता नहीं है क्योंकि जब आप एक्सपोर्ट करते हैं तो आपको टैक्सेशन तो एक्सपोर्ट कर नहीं सकते क्योंकि उससे एक्सपोर्ट नॉन कंपेटिटिव हो जाते हैं एक्सपोर्ट को दुनिया के बाजार में प्रतिस्पता करनी पढ़ती है competition करना पड़ता है और इसलिए एक committee secretaries की बनी थी जिसमें states के और center के officials थे जिसकी recommendation consider की गई और यह आया कि जो exporters का credit है उसका काफी blockage हुआ हुआ है जिससे उनकी cash liquidity के उपर असर पड़ता है उसका data तो electronically available है लेकिन उसकी जो तुरंत refund वेवस्ता है वो electronically धीरे धीरे बन रही है उस निवस्ता को बनने में कुछ समय लग सकता है और इसलिए यह ते हुआ कि cross empowerment के माध्यम से central government और states के officials दोनों empowered रहेंगे और immediately तुरंत आच्छे October है दस October से जुलाई के महिने का और 18 October से August के महिने का refunds प्रोसेस करके उन exporters को उनके checks दे दिये जाएगे यह केवल एक interim वेवस्ता होगी और एक committee की recommendation थी जिसने एक long term solution suggest किया है और वो long term solution इस base पे है कि GST में exemption तो होता नहीं है तो फिलहाल और इसलिए एक e-wallet हर exporter का बनेगा उस e-wallet में एक national amount उसको advance refund की दृष्टी से दिया जाएगा और इस credit के माध्यम से जो उसकी products का IGST या GST देना है वो लोग देंगे और जो उनको refund eventually मिलता है उससे वो offset हो जाएगा ये प्रियास किया जाएगा कि ये e-wallet की विवस्था जल्दी से जल्दी preferably first April 2018 से initiate कर दी जाए एक appropriate technology company इसको develop करेगी और तब तक जो exporter's होंगे उनके जो future exporter's होंगे वो एक nominal GST 0.1% के उपर merchant exporter's अपना export कर सकते है तो ये जो exemption उनको दिया जा रहा है extending existing advance authorization export promotion capital goods EPCG and 100% EOU till 31.3.18 तो इसके तीन हिस्से है जो पुराना है July August का उसका तुरंत refund दे दिया जाएगा future exports 31st March तक जो वो करेंगे उस exemptions तक करेंगे जिसमें वो एक nominal 0.1% देंगे और उसके बाद प्रयास रहेगा कि जल्दी से जल्दी preferably by 1st April 2018 ये E-wallet की वरस्ता तुरंत establish कर दे जाएगे इसकी जितनी भी और details है इसके कई और छोटे items है वो net के उपर डाल दे जाएगे GST का जो अगर pattern हम लोग देखे तो अभी तक जो payment pattern है collection pattern है उसमें जो बड़े players है substantial taxation उनकी तरफ से आता है जो small और medium taxpayers है nominal या nil tax nil की category भी बहुत बड़ी है वो उनकी तरफ से आता है और छोटे लोगों पे क्योंकि tax का burden कम है लेकिन compliance का दबाव ज़ादा है कि सभी members ने जो representation आई थी उसके base के उपर इसको examine किया था और इतनी हम लोगों ने एक detailed examination इसका किया और इसकी एक व्यवस्था बनाने की कोशिश की है जिसमें जो large tax जिसके पक्ष यह है कि जो major tax collection है लगबग 94-95% जो बड़े players से आता है उसका एकदम flow बढ़ता रहे दूसरा जो medium और small taxpayers है वो tax net में रहे ताकि tax base बढ़ता रहे लेकिन उनका compliance burden हम लोग relax करते हैं और इसलिए कुछ प्रमुख निर्णे इस संबंद में किये गए जो composition scheme है जिसकी eligibility 75 लाख रुपए की total turnover तक थी उसमें हमारे पास थोड़ा head space था क्योंकि कानून में एक करूर रुपए की का प्रावदान है तो composition scheme का दाइरा आज बढ़ा दिया गया है और composition scheme अब 75 लाख के स्थान पर एक करोर तक जिसकी turnover है वो लोग कर सकते हैं इस composition scheme में तीन प्रकार के लोग आते हैं जो trading करते हैं वो एक 1% tax देंगे यानि एक करोर तक की turnover होगा तो केवल 1% tax देना पड़ेगा जो manufacturing में हैं उनको 2% देना पड़ेगा और जो restaurant business में हैं उनको 5% देना पड़ेगा तो composition scheme का दाइरा बढ़ा दिया गया है एक दूसरा लिर्णे हम लोगों ने लिया कि अभी तक जो total taxpayer base है जिसमें लगबग 72 लाक, 72 लाक्स पुराने असेसीज थे जो migrate किये हैं और लगबग 25-26 लाक नए असेसीज जुड़े हैं अब इन में से स्ववावी के सभी tax नहीं देते निल tax देने वालों की संख्या भी बहुत अधिक हैं इसमें से लेकि इन लोगों ने अपना registration करवाया हुआ है इसमें से लगबग 94-95 परसन टैक्स जो बड़े असेसीज हैं उनसे आता है और जो छोटे असेसीज हैं उनकी संख्या बहुत अधिक है और ये वो लोग हैं जिनकी टर्नोवर डेड़ करोड रुपया या उससे कम है और ये एक मास टैक्स पेर्स का है इन में से लगबग साड़े पंदरा लाख वो हैं फिफ्टीन अना हाफ लाक्स जो एक करोड से कम हैं और जिन्होंने कॉम्पोजिशन स्कीम को स्विकार किया है अब कॉम्पोजिशन स्कीम में आपको तीन महीने में एक बार यानि कौटरली रिटर्न फाइल करना पड़ता है और कॉर्टरली अपना वन परसेंट तू परसेंट या फाइफ परसेंट जिस भी कैटेगरी में आप आते हैं टैक्स दिना पड़ता है उसी प्रकार से ये ते हुआ कि जिनकी देड़ करोड तक की टर्नोवर है वन अड़ा हाफ करोर की टर्नोवर है और इसमें लगबग 90 परसेंट असेसीज कवर हो जाएंगे जो आउटसाइड दी कॉंपोजिशन स्कीम है वो अब मन्थली रिटर्न के स्थान पर कॉर्टरली रिटर्न फाइल करे जो वन अड़ा हाफ करोर से ज़ादा टर्नोवर वाले हैं वो पुरानी विवस्था के मताबिक GST 1, 2, 3, 3D सब उसी हिसाब से फाइल करते रहेंगे मन्थली और इस तरीके से जो स्मॉल और मीडियम टैक्सपेयर है जिसकी टर्नोवर डेड़ करोर से कम है उसका कम्प्लाइंस बर्डन दो तरीके से कम हुआ कि एक करोर से छोटे वाला कॉंपोजिशन में जा सकता है वो भी क्वाटरली है और नॉमिनल टैक्स दे सकता है और अगर वो ITC का बेनिफिट लेना चाहे है इंपुट टैक्स क्रेडिट का तो वो क्वाटरली रिटर्न फाइल कर सकता है इसके साथ साथ कुछ विशे ऐसे थे जो कुछ मिंबर्स ने रेस किये जिसको लेकर काउंसल में काफी डिसकशन था अलग-अलग मत थे लोगों के कि ये जो पहला विशे जो ये एक करोर रुपया काउंट होगा तो क्या इसमें टैक्स पेमेंट की दृष्टी से केवल टोटल टर्नोवर देखी जाएगी या इसमें एक्जेम्टिड गुड्स बाहर किये जा सकते हैं जैसे कोई ग्रॉसरी शॉप चलाता है अब ब्रैंडिड आइटम पे वो पांच परसंट देता है लेकिन जो खुला आटा चावल बेचता है उस पे जीरो टैक्स है तो टैक्स किस वो जो वन परसंट देगा अगर ट्रेडर है तो वो एक्जेम्टेड गुड्स भी उस वन परसंट में आएंगे कि वो बाहर रहेंगे अभी तक पुराने वैट रिजीम में भी और प्रेजेंट रिजीम में भी वो उसमें गिने जाते हैं तो अगर उससे मुक्ति मिल जाती है तो फिर उसका कंप्लाइंस और सरल हो जाता है दूसरा एक विशे कई सेजस्यों ने रेज किया कि क्या कॉंपोजिशन स्कीम में जो लोग आएं है उनको इंटर स्टेट सेल्स अलाउड हैं की नहीं अभी कानून उसकी अनुमती नहीं देता तो क्या इसमें परिवर्टन सोचना चाहिए और तीसरा जो ये दो परसंट मैनुफैक्चरिंग में टैक्स देते हैं तो क्या इनको दो परसंट के इसाब से इंपुट क्रेडिट मिलना चाहिए की नहीं अब ये विशे थे जिनको डेप्थ में एक्जामिन करने की ज़रूरत है और एक जी एस्टी काउंसल की तरफ से ग्रूप अफ मिनिस्टर्स, फानाइन्स मिनिस्टर्स होगा स्टेट्स का वो इसको अर्जेंट बेसिस पे एक्जामिन करेगा और दो सब्ता में, दो वीक्स में अपनी रिपोर्ट देगा इसी जी ओ एम को एक चौथा विशे भी सौपा गया है क्योंकि एक प्रायर शिकायत भी मिली है और लोगों का सदस्यों का इंप्रेशन भी था कि जो रेस्टोरेंट्स हैं जो एक करोड से कम वाली टर्नोवर के होंगे जो पहले पिचातर लाग से कम वाले वो तो पांच परसेंट कॉम्पोजिशन में आते हैं जो उससे बड़े हैं जो एक कंडिशन हैं वो अठारा परसेंट टैक्स लेते हैं वो आई टी सी क्लेम करते हैं लेकिन क्या उस आई टी सी क्लेम के साथ उन्होंने अपना रेट कम किया है कि नहीं किया और इसलिए इन रेस्टोरेंट्स के टैक्सेशन सिस्टम को रीविजिट किया जाए कि क्या इसका टैक्स कम करने की आवश्यक्ता है जी एस टी या अल्टरनेटिवली उसको कम कर दिया जाए लेकिन क्योंकि उब्भोकताओं को कजूमर्स को आई टी सी का लाब नहीं मिल रहा तो वो भी आई टी सी क्रेम नहीं कर सकते फिर तो इसकी क्या वेकलपिक व्यवस्ता हो यही जी ओ एम यह चौथा विशे भी रेस्टूरेंट्स का स्टड़ी करेगा इसके साथ तीन विशे ऐसे थे जिन में से दो बिल्कुल टेक्नॉलोजी रिलेटिड हैं एक है इवे बिल कब से लागू किया जाएं करनाठक में एक्स्परिमेंटल बेसिस पे शुरू हो चुका है उनका अनुबव काफी पॉजितिव है तो धीरे धीरे फर्स्ट जैनूरी के बाद जैसे उसकी टेक्नॉलोजी एक्स्पैंड होती है और स्टेट्स में जाएगा और कोशिश होगी कि फर्स्ट एपरल तक इसको पूरा लागू करने की कोशिश की जाए रिवर्स चार्ज मेकैनिजम की जो विवस्ता है की जब कोई रेजिस्टर्ड डीलर अन्रेजिस्टर्ड से खरिटता है इसको पहले उसकी डेविट एंट्री देनी है और फिर उसको रिवर्स करना है इन्पुट क्रेडिट से तो इसको लेकर क्योंकि कुछ छोटे वेपारियों में भ्रम्र फैला है तो इसकी वर्किंग को स्ट्रिम लाइन करने के लिए 31 मार्च 18 तक इसको डिफर किया गया है एक इसमें दिजिएन है कि परसंट प्रोइदिंगां चाहिए service, such as extending deposits on which interest is received, are eligible for the composition scheme. जो service provider हैं जिनकी turnover बीस लाग से कम है, उनको interstate service से exempt किया जाता है. इसके कई उधारण है जैसे आप लोगों को एक profession में ही कि अगर कोई यहां बैठ कर article लिख कर Bangalore के किसी paper में भेज़ता है, तो वो जो payment आएगी उसको करणाटक में register करना पड़ेगा, तो इंटर स्टेट सर्विस है, तो उससे उसको exempt भी एडाता है. कई consultants होंगे इस प्रकार से. TDS और TCS के जो provisions हैं उनको भी पहली April 2018 से operationalize किया जाएगा. एक इसमें दिरने था कि requirement to pay GST at the time of receipt of advance on account of sale of goods is dispensed with for taxpayers having a turnover of 1.5 crores. इसमें GST सिर्फ at the time of sale दिया जाएगा. कुछ items, revised rates of goods and services के थे, जो आज की मीटिंग में आये थे, कई items जिनका tax rate fitment committee ने revisit किया था, ऐसे लगबग 27 items हैं. जैसा मैंने कहा कि हमने जो पहले fix किये थे, they were fixed on the principle of equivalence की पहले वैट regime में क्या लगता था. अब उस वक्त क्योंकि excise, disguised होता था और छुपा होता था, तो किसी को पता ही नहीं चलता था कि इस पे कितना tax है. जैसे और धीरे धीरे वो items सारे 28% में आते थे, जैसे पिछली बार हमने कहा कॉपी बोक, जॉमेट्री बॉक्स, अंब्रेला, रबर बैंड्स, ये पुराने disguised एक साइज में 28% में आते थे. तो इसलिए इनको हम लोगों ने कम किया था. इसी तरह इस बार भी कुछ items हैं जो इस category में आते हैं, उसको कम किया गया है. लेकिन मैं आपके benefit के लिए उसको पढ़ देता हूँ. Sliced dried mangoes 12-5% किया गया. खाकड़ा इन प्लेन चपाती 12-5% किया गया. जितल ये जो ICDS के जो बच्चों के food packets जाते हैं स्कूल्स में, ये 18% था पुरानी रेजीम में, उसको 5% किया गया. अन ब्रैंड़िड नमकीन 5% बारा को 5 किया गया. अन ब्रैंड़िड आयूर्वेदिक मेडिसन्स बारा से पांच, प्लास्टिक वेस्ट अठारा से पांच, रबर वेस्ट अठारा से पांच, पेपर वेस्ट अठारा से पांच, एक बहुत प्रमुख आइटम है, यान, मैड मेड यान, जो अठारा परसन्ट था, उसको बारा परसन्ट किया गया है. और इसका टेक्स्टाइल, कि आईटीसी पे काफी प्रभाव पढ़ता है. कई प्रकार के स्टोन्स हैं, जो फ्लोरिंग में इस्तेमाल होते हैं, मार्बल और ग्रिनाइट को छोड़के, कैसे एक कोटा स्टोन है, और चतिस गड़ में, राजिस्तान में कई तरह के पत्तर हैं, वो सब अठाइस में थे, अठारा में आए गए हैं. स्टेशनरी के बहुत सारे आइटम्स थे, जो अठाइस में थे, क्लिप्स हैं, और उस तरह के अलाइड आइटम्स हैं, सब अठाइस परसंट थे, पुरानी डिस्गाइस रिजिम में, सब अठारा में लाए गए हैं. डीजल, एंजिन्स के जो पार्ट्स हैं, अठाइस से अठारा लाए गए हैं. पंप्स के जो पार्ट्स है 28 से 18, इवेस्ट जो है उसको 28 से 5 किया गया है, उसी प्रकार से सर्विसिज में ये तो जॉब वर्क करते से जरी का उसको 12 से 5 में लाया गया है, जॉब वर्क के कई आइटम्स हैं, इमिटेशन जूलरी के, फूड आइटम्स हैं, प्रिंटिंग के आइटम्स हैं, उन सब को 5 परसंट में लाया गया है, जॉब वर्क आइटम्स को, जॉब वर्क्स, ये जो गवर्मन कॉंट्राक्ट्स इंवल्विंग हाइटम्स अफ लेबर, जी से पिछली बार ये सारे 18 परसंट के थे गवर्मन कॉंट्राक्ट्स के, और 18 परसंट में से हम लोगोंने 12 परसंट कर दिये थे, तो जितनी गवर्मन बिल्डिंग्स वगरा हैं, वो तो 12 में रहेंगी, लेकिन जैसे इरिगेशन कॉंट्राक्ट्स हैं, जिसमें कंस्ट्रक्शन मटिरियल कम होता है, लेबर कंपोनेंट जाला होता है, हाई लेबर कंपोनेंट वाले उनको 5 परसंट पे किया गया है, इसकी एक डिटेल लिस्ट, इसके इलावा कई चेंजीज किये गए हैं, लीजिंग आफ वहिकल्स के संबंद में, क्योंकि लीजिंग पर वही रेट लगता था, जो वहिकल के ऊपर लगता था, तो उसको अबेट्मेंट के उसको करके उसको 65% कर दिया गया है, लीजिंग के जो लीजिंग चार्ज होते हैं, ओल वहिकल्स, इसको अबेट्मेंट में जाएगा, जो पुराने लीजिंग कोंट्राक्त है, एक साथ से पहले वाला, क्योंकि उसमें इंपूट टेक्स्टेटिप उन्होंने ली नहीं थी, that was the issue. ने अप्रूव किया है, और जैसे ही आगे revenue बढ़ता है, और revenue neutrality की situation देखते हुए, future rates will be tailored according to that concept paper. ये broad निर्वने थे आज की, इसमें अगर कुल मिला के कहें, लंबी meeting थी, दिनबर चली, और revenue improve हो, एक वो consideration था, और दूसरी तरफ एक revenue का pattern study करके, कि जहाँ जहाँ convenience create की जा सकती है, ताकि transition tax system का smooth रहे, ये एक प्रयास आज की meeting के अंदर गुआ है. The concept paper will have, भुद प्रयदे एक जा सकतार है, अजल प्रिक्त की, इसमें बजाती है, वी प्रेश खविएन ख़ रज़ी cool, इसलावर जर के में लभ लगपिति है? industry or the other in mind. But these are a general guide. This indicates a future approach. The return filing में, the experience of the August returns has been much better than that in July. And secondly, now, अब जो पैटन आएगा, क्यूंकि मंत्री रिटर्न तो बहुत थोड़े लोगों की रहेगी, अधिकतर लोगों की quarterly होगी और उसमें भी दो category होगी, एक composition होगी, एक non-composition होगी, तो अब phasing करने का भी एक आपको अफसर मिल जाएदा. तो everybody need not end on the same day. All the three categories will obviously end on different days. क्यूंकि बदेख अरो वाद सेता है जिस ऑ कमने आपको वाद जः बहादाड़ wुंक सेla stimulडिया